Welcome to math axis. तो आज का जो वीडियो है आप सभी ICSE Class 10 के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आप सभी के मैथमेटिक्स के ml aggarwal बुक के चैप्टर 11 section formula के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके होने वाले बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और इनको आपको अच्छे से प्रैक्टिस करके ही अपना pre board and board exam देने जाना चाहिए। और अगर आप सिर्फ मेरे बताए हुए क्वेश्चंस कर लेते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लेते हो और section formula का डिटेल एक वीडियो को देख लेते हो, वन शॉट वीडियो का आपको देख लेते हो, मेरा देख लो, या आप हमारे चैनल पर भी इस चैप्टर का वन शॉट वीडियो आपको प्रोवाइड किया गया है, आप किसी अदर यूट्यूबर का देख लो और इन क्वेश्चंस को अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हो तो आपको ज़्यादा कुछ और करने का ज़रूरत नहीं है। और ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटिव ये है कि जब आपका एग्जाम करीब आएगा तो आपके पास इतना समय नहीं होगा कि आप ईच एंड एवरी क्वेश्चंस को रिवाइज कर पाएँ, ठीक है। तो जो आपको सेलेक्टेड क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं इन्हें आपको हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस करना है। और हाँ, अगर आपके पास टाइम है तो आप, तो मैं तो कहूँगा कि आप इस चैप्टर के सभी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लो। तो देखो, आज मैं आपको यहाँ पे वही क्वेश्चंस बताऊंगा जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में नहीं है, लेकिन हमें प्रीवियस ईयर तो हंड्रेड परसेंट करना ही करना है, वो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही है, ठीक है। ये देखो, आपको करना क्या है, एक्सरसाइज वन में से क्वेश्चन वन में से आप क्वेश्चन नंबर थ्री को प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि बाकी दो क्वेश्चंस तो आप काफ़ी इजीली कर जाओगे, लेकिन थ्री में आप फंस सकते हो और हो सकता है कि एमसीक्यू में आपसे ये पूछा जाए। तो क्वेश्चन वन का नंबर थ्री, क्वेश्चन थ्री आपको then करना है, क्वेश्चन थ्री का पार्ट थ्री, क्वेश्चन थ्री का पार्ट थ्री, क्वेश्चन वन का थ्री, क्वेश्चन थ्री का पार्ट टू, देन आपको करना है क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, देन उसके बाद से आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर नाइन एंड टेन। तो ये क्वेश्चंस को आपको याद रखना है, सेवन नाइन टेन एंड इलेवन। क्या करना है section formula में से, तो पहले तो आपको section formula चैप्टर को वन शॉट फॉर्म में या तो अपने टीचर से या कहीं यूट्यूब से अच्छे से पढ़ लेना है। देन उसके बाद से वन का पार्ट थर्ड सॉल्व करना है, क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट सेकंड करना है, क्वेश्चन नंबर फोर कर लेना है, क्वेश्चन नंबर फोर करना है आपको। देन आप कर लेंगे सेवन नाइन टेन एंड इलेवन, ठीक है, सेवन नाइन टेन एंड इलेवन, इनको हंड्रेड परसेंट आपको रिवाइज करना है। इसमें देखो आपका जो नाइन वाला क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसे तो आपको करना ही करना है। देन हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमसे एक रेशियो फाइंड करने वाले क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। तो आपके प्रैक्टिस के लिए थर्टीन का पार्ट सेकंड, इसे हमें काफ़ी अच्छे से रिवाइज करना है, थर्टीन का पार्ट सेकंड। तो आपको जो भी क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं आप अपने बुक पे टिक करते चलो, थर्टीन का पार्ट सेकंड। देन अब हमें जैसा कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो इसे तो हमें करना ही है। फोर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, फिफ्टीन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सिक्सटीन को देन आप रिवाइज कर लेंगे। ऐसे ही क्वेश्चंस कई बार पूछे जाते हैं। देखो बच्चे ने, जिस बच्चे की बुक है उसने डाउट भी लगा रखा है, इसमें बच्चे फंस जाते हैं। तो सिक्सटीन हमें करना है, सेवनटीन तो आपको करना है क्योंकि प्रीवियस ईयर है। देन आपको कर लेना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है, क्या करना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देन आगे हम लोग बढ़ेंगे और हमारे लिए जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ट्वेंटी के बाद से ट्वेंटी थ्री, Then 25, question number 25, 23 and 25। Then बाकी हमारे जो सेंट्रॉइड वाले तीनों क्वेश्चंस हैं, तीनों को आप कर लो, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इसमें से आ ही जाता है, 27, 28 एंड 29। और जैसा कि आपके सिंपल आपके जब जो आपका एग्जाम पेपर आ रहा है उसमें एमसीक्यू आने वाले हैं, तो मुश्किल से हमारे पास 10 एमसीक्यू दिए हैं। इन दसों एमसीक्यू को आप अगर अच्छे से सॉल्व कर लेते हो और हमारे इस चैनल पे आपको आने वाले जो वीडियोस होंगे उसमें बहुत जल्दी सभी चैप्टर्स के टॉप 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बताए जाएंगे, तो इसलिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लो ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो। देन हमारे इस चैनल पे सभी चैप्टर्स के, एम एल अग्रवाल के सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए गए हैं, उनका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हो। Thank you.